नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं सुमित चौधरी और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Confucianism के बारे में। तो Confucianism क्या है? ये एक्चुअल में प्राचीन चीन के जो लोग थे उनके जीवन जीने का एक तरीका था, उनकी जीवन जीने की एक शैली थी, जिसको कुछ लोग Religion बोलते हैं, कुछ लोग इसको एक Philosophy बोलते हैं, बेसिक कोड ऑफ एथिक्स बोलते हैं। एक्चुअल में क्या है ये डिबेट है और इसके बारे में हम बात करेंगे आगे चल के, ठीक है। Confucianism जो शब्द है ये बना क्योंकि ये जो Philosophy है ये कन्फ्यूशियस एक एंशिएंट टीचर हुआ करते थे चाइना में, इनको फर्स्ट टीचर ऑफ चाइना बोला जाता है। इनकी जो टीचिंग्स हैं उन्हीं के आधार पे बनी हुई Philosophy है, इसीलिए इसको बोला जाता है Confucianism, ठीक है। तो ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी बात बोलना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतने सारे वीडियोस धर्म के ऊपर क्यों लेके आ रहा हूँ बार बार। बहुत सारे धर्म के ऊपर हमने वीडियो बनाए, Hinduism, Sikhism, Jainism, Buddhism, Judaism, Christianity, ऐसे काफ़ी सारे Religion हो चुके हैं। क्यों बना रहा हूँ मैं ये सब? ये इसलिए क्योंकि प्राचीन जो सोसाइटी थी हमारी, दुनिया भर में अलग अलग जगह के लोग किस बिलीफ में वो मानते थे, क्या उनके ट्रेडिशंस थे, क्या उनके रिचुअल्स थे, क्या उनका कल्चर था, क्या उनकी फिलोसॉफीज थी, इसको जब हम समझेंगे तो इतिहास को समझने में और आपको आसानी होगी। जो हिस्ट्री हम पढ़ रहे हैं और इनके अराउंड, तो इनके फेथ को जानना, ये किस तरीके के लोग थे, इनको जानना भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये आपके लिए एज ए एस्पिरेंट भी काम का है और जनरल अवेयरनेस के लिए भी ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अगर आप जानना चाहते हैं तो, कि किस किस तरीके के लोग दुनिया में रहते थे, क्या क्या वो फॉलो करते थे। तो चलिए देखते हैं। और एक बात और कि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि इस धर्म के बारे में आपने ये नहीं बताया, ये छोटी चीज़ रह गई, ये चीज़ रह गई, हम, हमने कहीं दूसरे सोर्स से ये पढ़ा है, ये इन्फॉर्मेशन अलग है। देखिए, मैं कोई यहाँ पे धर्म गुरु नहीं हूँ, मैं वो चीज़ें बताता हूँ जो मोस्ट एक्सेप्टेबल हैं, जो दुनिया जिसको मानती है, और उस धर्म के बारे में आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाए, वही मेरा मकसद है एक टीचिंग पर्पज़ के हिसाब से, ठीक है। तो ये नहीं है कि हम उस धर्म को फॉलोइंग में आपको कोई कन्वर्ट करने के लिए आए हों, ऐसा तो है नहीं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। जो एंशिएंट चाइनीज़ सिविलाइजेशन था, काफ़ी बड़ा सिविलाइजेशन था, बहुत सारे छोटे छोटे स्टेट थे उसके अंदर, और बहुत ही इसकी रिच हिस्ट्री है। हिस्ट्री चाइना में बहुत डिटेल में लिखी गई थी पुराने समय से ही। तो इसमें जो Religion और फिलोसॉफीज हैं वो मेनली तीन रही। एक तो रहा Confucianism, ये Religion है या Philosophy, वो आगे बात करेंगे। Taoism जो है इसके ऊपर भी कई बार डिबेट रहती है कि Religion है कि ये Philosophy है, लेकिन आप इसको Religion मान के चलिए, इसके बारे में हम आगे वीडियो लेके आने वाले हैं। और Buddhism हम पढ़ चुके हैं, और Buddhism का राइज तो भारत में ही हुआ था, लेकिन ओवर द ईयर ये काफ़ी प्रोमिनेंट Religion बन गया चाइनीज़ सोसाइटी का। तो बहुत सारे चाइनीज़ जो लोग थे वो इन तीनों को एक साथ फॉलो करते थे।
कि Buddhism तो एज ए रिलीजन और इन दोनों की फिलोसॉफीज़ को मानते थे, ये उनका कल्चरल और एक तरीके से ये उनकी फिलोसॉफीज़ हुआ करती थी, ठीक है। तो इसके बारे में हम अलग से बाद में पढ़ेंगे और Buddhism के बारे में पढ़ लिया है, Confucianism के बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है। तो ये जो हैं कन्फ्यूशियस, इनकी जो हिस्ट्री है उनको हम जानेंगे। आज के समय का जो चाइना है, मॉडर्न चाइना, उसके में आपको ये Taoism भी इतना नहीं दिखेगा, Taoism डायोइज्म बन और Taoism एक ही बात है। Confucianism आपको बहुत कम दिखेगा, हालांकि वो Philosophy है, रिलीजन इसको एज काउंट नहीं करते हैं, आगे बात होगी उसके बारे में, तो वो भी उसको मानते हैं बहुत सारे लोग। लेकिन जो डोमिनेंट रिलीजन है उसमें पांच रिलीजन मेन है। कैथोलिक जो रिलीजन है, क्रिश्चियनिटी, और इसी का एक और भाग है, आपको पता है रिलीजन क्रिश्चियनिटी का प्रोटेस्टेंट, वो भी बहुत हैं यहाँ पे, काफ़ी तादाद में हैं। Islam भी है काफ़ी तादाद में, और Buddhism तो है ही, काफ़ी बड़े भाग में Buddhism को फॉलो करते हैं। चाइनीज़ जो गवर्नमेंट है, जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना है, वो किसी भी धर्म को नहीं मानती, वो एथिस्ट है। वो बोलते हैं कि हम एथिस्ट हैं, रिलीजन में वो किसी तरीके के फेथ में वो मानते नहीं हैं, किसी रिलीजन को सपोर्ट करते नहीं हैं, ठीक है। जैसे इंडिया सेक्युलर है, लेकिन किसी रिलीजन के प्रति ऐसे नहीं कहते कि एथिस्ट हैं, वो एथिस्ट बोलते हैं खुद को, ठीक है। काफ़ी सारे ऐसे देश हैं जिनका स्टेट रिलीजन होता है, चाइना का कोई रिलीजन नहीं है। इवन कन्फ्यूज Confucianism के बारे में हम पढ़ रहे हैं, और मॉडर्न सोसाइटी जो है ना, जिस कम्युनिस्ट पार्टी जिसमें बनी थी, माओ जेदोंग जिसके फाउंडिंग मेंबर थे, माओ जेदोंग ने तो कम ये Confucianism को कह दिया था कि ये तो एक बैकवर्ड Philosophy है, ठीक है। इसके बारे में वो ऐसी ऐसी बातें करते थे कि डिनाउंस कर दिया था, रिग्रेसिव सोच, सोच है, ये फ्यूडल सोच है, हम इसको नहीं मानते। लेकिन आज जो चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसकी सोच बदल गई है, और वो इसको काफ़ी एक तरीके से वो मानते हैं कि भाई ये जो Confucianism है ये हमारी आइडियोलॉजी रही है हिस्टोरिकली और काफ़ी अच्छी Philosophy है, ऐसा है, ठीक है, ये उनका मानना है। अब उनका इसके प्रति बदल गया है व्यवहार। अब बात करते हैं कन्फ्यूनिस Confucianism की उस थ्योरी पे कि ये रिलीजन है या Philosophy है। तो हमें ये समझना है, काफ़ी इस पे डिबेट रहती है दुनिया भर में, काफ़ी लोग इसके बारे में पढ़ते हैं, काफ़ी सारे स्कॉलर्स इसको रिलीजन बोलते हैं, काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि ये Philosophy है, बेसिक कोड ऑफ एथिक्स है, जिसके अंदर आपको एक किसी तरीके के इसमें रिलीजन वाले कुछ चीज़ें इसमें नहीं हैं। क्या होती हैं वो समझेंगे। काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ में इसको, यूएसए वगैरह में इसको एज ए रिलीजन पढ़ाया जाता है, लेकिन फिर भी जब इसका कंक्लूसिवली आप अगर देखोगे क्यों वो आगे बात होगी, तो ये आपको दिखेगा कि ये Philosophy के ज़्यादा क्लोज है, ये कोड ऑफ एथिक्स ज़्यादा है बल्कि रिलीजन की बजाय। रिलीजन नहीं है, ये एक Philosophy ही है। तो देखिए इसके अंदर, Confucianism के अंदर आपको कोई भी ऐसा नहीं है कि आप किसी पुराने धर्म को छोड़ दीजिए, आप हमारी Philosophy में आ जाइए, इस धर्म की पूजा कीजिए, इस इस देवता की आपको इस डाइटी की पूजा करनी है, ये पर्टिकुलर लॉ ही फॉलो करने हैं, ऐसा कुछ नहीं कहा कन्फ्यूशियस ने। उन्होंने कहा कि आपको मैं बेसिक मॉरलिटी बताता हूँ कि एक इंसान को क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए उसके बारे में है। तो इसलिए रिलीजन ना होके क्या है, कोड ऑफ एथिक्स है। और, और आप ढंग से समझ पाएंगे, पहले आप ये समझिए कि रिलीजन और Philosophy जो है वो सिमिलरिटी उनमें क्या है और उनमें डिफरेंसेस क्या हैं। देखिए, रिलीजन हो या Philosophy, दोनों ही एक सिस्टम है, डेजिग्नेटेड सिस्टम है कि एक ह्यूमन बिहेवियर, उनकी प्रैक्टिस, उनके मॉरल, उनके बिलीफ, उनके एथिक्स वगैरह को काफ़ी इम्पैक्ट करते हैं कि किस तरीके से, किस तरीके से इंसान को अपना जीवन जीना चाहिए। तो जीवन शैली को काफ़ी इम्पैक्ट करते हैं दोनों ही चीज़ें, ठीक है। इनका पूरे दुनिया भर के सिविलाइजेशन है उन पे सब जगह इम्पैक्ट रहता है। हर जगह अलग-अलग तरीके के रिलीजन, अलग-अलग तरीके की फिलोसॉफीज़ को, अलग-अलग तरीके के दर्शन को माना जाता है। लेकिन फिर भी इनके बीच में कुछ डिफरेंसेस हैं कि रिलीजन क्या है और Philosophy क्या है, एक बेसिक कोड ऑफ एथिक्स क्या है। देखो, रिलीजन के अंदर आपको मेजरली कुछ पॉइंट्स मिलेंगे। उसमें एक तो ये है कि यहाँ पे वर्शिप होती है एक सुपरनेचुरल ह्यूमन बीइंग की, जिसको भगवान कहा जाता है। कहीं आपको Islam में अल्लाह कह देंगे, Hinduism में उसको ईश्वर कह देंगे, उसके अलावा कहीं उसका कुछ और नाम होगा, क्रिश्चियनिटी में जीसस क्राइस्ट की पूजा होगी। इसी तरीके से अलग-अलग, अ, जो रिलीजन है उसमें अलग-अलग जगह आपको एक कॉमन चीज़ दिखेगी, वहाँ कहेगा कि एक ईश्वर की पूजा तो पक्की होती है, कहीं एक ईश्वर की होती है, कहीं बहुत सारे ईश्वर की होती है, ठीक है, वो तो आप जानते हैं, ठीक है। लेकिन Philosophy में ऐसा कुछ भी नहीं है, इसमें ऐसा कुछ नहीं कहा गया। Confucianism में भी ऐसा कुछ भी नहीं कहा गया कि आपको किसी की वर्शिप करनी है, कोई डाइटी की इसमें बात नहीं की गई है, कोई सुपर ह्यूमन नहीं है, कोई भगवान नहीं है, ऐसी कोई बात इसमें की नहीं गई है। इन्होंने ऐसा भी नहीं कहा कि है नहीं, कि दूसरे धर्मों को फॉलो मत कीजिए और वो वो गलत बातें बोल रहे हैं, ऐसा ईश्वर नहीं है, लेकिन उसके बारे में इन्होंने बात की ही नहीं। बेसिकली इन्होंने अपनी टीचिंग्स पे ध्यान दिया, ईश्वर वगैरह उन चीज़ों में ये पड़े नहीं, ठीक है। दूसरी बात है, रिलीजन में टेम्पल्स होते हैं, सेक्रेड टेक्स्ट होते हैं। सेक्रेड यानी कि जो धार्मिक जो वो होते हैं, किताबें होती हैं, जैसे कि Hinduism में गीता एक सेक्रेड टेक्स्ट है, Islam में आपको पता है कुरान है, है ना, क्रिश्चियनिटी में बाइबल है, ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट बाइबल्स वगैरह हैं, ठीक है। माइथोलॉजीज होती हैं, जैसे Hinduism में आपको पता है रामायण महाभारत वगैरह हैं, ये माइथोलॉजीज होती हैं। लेकिन और कॉन्सेप्ट ऑफ आफ्टर लाइफ होता है कि जीवन के मरने के बाद क्या होगा, स्वर्ग जाएंगे कि नरक जाएंगे, कि आपको मोक्ष मिलेगा, ये सब फिलोसॉफीज धर्म में होती हैं। सब धर्मों में आपको कहीं ना कहीं ये चीज़ें मिलती हैं, किसी में हो सकता है नहीं भी मिले, लेकिन ज़्यादातर होती है। लेकिन ये जो कोड ऑफ एथिक्स की जिसके हम बात करते हैं, इनमें इन चीज़ों के, इन फीचर्स की कोई ज़रूरत है नहीं। कहीं पे भी आपको ये स्वर्ग नरक की बातें की नहीं मिलेगी, कोई आपको सेक्रेड, अ, टेक्स्ट मिले हो, ज़रूरी नहीं है। हाँ, इन फिले-, फिलोसॉफीज़ के लिए इनका कलेक्शन मिल जाएगा कि वो किताबों में जो फिलोसोफर है उसने जो बातें कही वो आपको कहीं ना कहीं मिल जाएंगी, तभी तो आपको पता चलेगा। लेकिन ये माइथोलॉजी वगैरह जैसी चीज़ें इसमें नहीं होती, ठीक है। तो आपको एक बेसिक सेंस पता चल गया होगा कि एक रिलीजन और एक Philosophy में क्या डिफरेंस है। तो Confucianism में ये सारी चीज़ें नहीं हैं, सेक्रेड टेक्स्ट, माइथोलॉजी, वर्शिप, इसीलिए Confucianism को ज़्यादातर स्कॉलर एक Philosophy मानते हैं, कोड ऑफ एथिक्स मानते हैं, ठीक है। अब बात समझ में आ गई। अब Confucianism जो है वो क्या था, ये एक फिलोसोफर थे एंशियंट चाइनीज़ फिलोसोफर कन्फ्यूशियस, जिनका जन्म पाँच सौ इक्यावन बी सी ई में हुआ बिफोर क्राइस्ट, और चार सौ उन्यासी में, फोर सेवेंटी नाइन बी सी में इनकी डेथ हो गई बहत्तर साल की एज में। इनका नाम था मास्टर कोंग कॉन्फ्यू, कॉन्फी, लेकिन बाद में कन्फ्यूशियस बोला जाने लग गया इनको वेस्टर्न कल्चर में, ठीक है। मास्टर कोंग इनको भी बोलते हैं, ठीक है। ये रहे थे अपने टाइम पे, किसके टाइम पे? चाइना में। उस समय एक जो काफ़ी सारी डायनेस्टीज़ ने चाइना में रूल किया, आगे मैं आपको दिखाऊंगा। तो जाओ डायनेस्टी जो थी वो उसका लंबा टाइम था, बहुत लंबे समय तक रूल किया है। एक हज़ार पैंतालीस बीसी से लेकर दो सौ तिरपन बीसी तक इन्होंने रूल किया है। इसके समय पे ये रहे थे, इनके बीच में ही इनका जन्म हुआ है, आपको दिख रहा है। तो इस डायनेस्टी के टाइम पे चाइना में काफ़ी उथल पुलट पुठल हो रही थी, पॉलिटिकली बहुत चेंजेस आए, सोसाइटी में काफ़ी चेंजेस आए, बहुत सारे वॉर लड़े गए। जैसे महाजनपद पीरियड चल रहा था ना भारत में, <clears throat> जिसके बाद मौर्य डायनेस्टी डोमिनेंटली निकल के आई बाद में आगे चल के, उसी तरीके का टाइम यहाँ भी चाइना में चल रहा था। तो आपस में वॉर चल रहे थे, छोटे-छोटे स्टेट्स के बीच में लड़ाइयाँ चल रही थी। तो इस फेज को देखा किसने? कन्फ्यूशियस ने। और उसके बाद उस फेज को देखने के लिए, उस पास्ट को एक्सपीरियंस करने के बाद कन्फ्यूशियस एक ह्यूमैनिटेरियन की तरह निकल के आए और उन्होंने अपनी फिलोसॉफीज दी जिनको लोगों ने बहुत सराहा और बहुत मान्यता दी, और जिस तरीके का जीवन जीने की उन्होंने बात की उनको लोगों ने अपनाया, ठीक है। तो ये एथिक्स की जो बात इन्होंने करी, इनके जो एजुकेशंस थी, जो इनकी टीचिंग्स थी, उसमें पॉलिटिकल हों, एथिकल हों, सारी चीज़ों के बारे में इनके फॉलोअर्स ने आगे चल के लिखा भी है और बताया भी है और लोगों ने इनको माना है, आज तक मानते हैं। चाइना की जो सोसाइटी है आज भी कन्फ्यूशियस जो आइडियोलॉजी हैं, जो फिलोसॉफीज़ हैं, उनको मानते हैं। ये था वो जाओ किंगडम, ठीक है। देखिए चाइना के किसी नाम को मैं प्रोनाउंस सही ना करूं तो माफ़ कीजिएगा। तो इस जाओ किंगडम के अंदर इनका जन्म हुआ था। अगर मोर स्पेसिफिक बात करूं तो कुफू नाम की एक जगह थी जहां पे कन्फ्यूशियस का जन्म हुआ था, ठीक है। इनके जन्म के बारे में कुछ धारणाएं हैं कि इनके पिता जो हैं फ्यूडल थे, पहले ऐसा माना जाता है, कुछ लोग कहते हैं काफ़ी गरीब फैमिली से बिलोंग करते थे। आगे चल के ये इनका पॉलिटिकली राजा ने इनको थोड़ी सी एक तरीके से अथॉरिटी दी थी, लेकिन उसको भी ये बाद में छोड़ के चले गए थे और बाद में अपनी टीचिंग्स के लिए ये देश भर में घूमे थे। देखिए मैं आपको ये मैप दिखाता हूँ। यहाँ से कुफू से निकले, जो कि लू स्टेट जो हुआ करता था इस जाओ डायनेस्टी का, वहाँ से निकले और इन्होंने अगले बारह तेरह सालों तक अपनी टीचिंग्स को स्प्रेड किया, पूरे चाइना के अलग अलग हिस्सों में गए। तो बात किन की चल रही थी? ये है चाइना की मेन डायनेस्टी। चाइना का इतिहास हम इस वीडियो में नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी मैं बात करूं शेंग डायनेस्टी से इंपॉर्टेंट है इनका, और जाओ डायनेस्टी की हम बात कर रहे हैं। तो ये जाओ डायनेस्टी जो है इसका भी दो पीरियड माने जाते हैं। एक तो ये है, मतलब शुरुआती ये पीरियड था, उसके बाद इसको दो भागों में बट गया। एक तो स्प्रिंग एंड फॉल पीरियड है, उसके बाद वॉरिंग स्टेट पीरियड है। तो इस पीरियड से का जो ट्रांजिशन टाइम था ना, उसके बीच में जिए थे कौन? ये हमारे कन्फ्यूशियस जो टीचर थे। तो इन्होंने काफ़ी सारे पॉलिटिकल जो चेंजेस देखे, स्ट्रक्चरल चेंज देखे, काफ़ी सारी लड़ाइयाँ देखी, तो उसके बाद जो एक्सपीरियंस इनको मिला उसी के बारे में इन्होंने काफ़ी बातें करी और इन्होंने देखा कि समाज क्यों लड़ रहा है, क्या कमियां हैं, जो समाज हारमोनी से क्यों नहीं रह पा रहा है, भाईचारे से क्यों नहीं रह पा रहा है, और उसके बाद इन्होंने अपनी फिलोसॉफीज दी। अब उस Confucianism की सिद्धांतों को हम समझते हैं, क्या फंडामेंटल प्रिंसिपल्स थे इनके। तो Confucianism जो है वो फोकस करता है किस पे, इनेट ह्यूमन गुडनेस पे। इंटरनल जो इंसान की, ह्यूमन बीइंग की जो गुडनेस है, अच्छाई है, उसके बारे में बात करता है। एक इंटरपर्सनल ह्यूमन रिलेशनशिप्स के बारे में बात करता है, उसको काफ़ी इंपॉर्टेंस देता है कि इंसान का जो इनर सेल्फ है और जो उसके रिलेशंस हैं परिवार और समाज के साथ, राजा के साथ, भाई बंधुओं के साथ, परिवार, अपने बच्चों के साथ, वाइफ हस्बैंड के साथ, अपने बड़े भाई बहनों के साथ, उन सब के बारे में बात करता है। मतलब समाज परिवार को सेंट्रल रखता है, ह्यूमन को सेंट्रलाइज किया जाता है, इसमें ईश्वर को सेंट्रलाइज नहीं किया जाता। जैसे धर्मों में होता है ना, ईश्वर एक सेंट्रल कैरेक्टर होते हैं, उसके अराउंड वो क्या चाहते हैं, उन किस तरीके से उनके आप उनको उनका क्लोजनेस कैसे पा सकते हैं, किस तरीके से आपको मोक्ष मिलेगा, शांति मिलेगी, ईश्वर की बखान करना, ये सब चीज़ें होती हैं। देखिए आप मानो या ना मानो होता है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। Confucianism का बिलीव था कि ये जो गोल है एक व्यक्ति का Confucianism के हिसाब से, वो होना चाहिए सोशल हार्मनी को अचीव करना, समाज में भाईचारा और एक तरह से समन्वय स्थापित करना इंसान का मोटिव होना चाहिए, गोल होना चाहिए। इस सिद्धांत, इस Philosophy के ये एक सेंट्रल पॉइंट है, कंपैशन, जो लोगों के बीच में एक दया भावना, एक दूसरे से लड़ना नहीं, प्रेम से रहना, वो सब चीज़ें होना ज़रूरी है। इसमें कोई ऐसी बात नहीं कही गई कि आपको मोक्ष मिलेगा, आपको आफ्टर लाइफ हेवन में जाना है या हेल में जाना है, आपके कर्म वो डिसाइड करेंगे, ये सब चीज़ें नहीं है। आपके कर्म सोशल हार्मनी को कितना बढ़ाते हैं उतना ही आप अच्छा अचीव कर रहे हैं इस Confucianism के सिद्धांत को। और इस सोशल हार्मनी को गेन करने के, अचीव करने के चार रास्ते बताए हैं, जिनको कहते हैं फोर एलिमेंट्स या फोर टेनेंट्स। जिस तरीके से Buddhism में हमने पढ़ा फोर नोबल ट्रुथ है ना, उसी तरीके से इसके जो अलग हैं, हालांकि उनमें इनमें वो डिफरेंट अलग है, वो तो अलग ही चीज़ हो जाती है। आप मुझे बताइएगा कि फोर नोबल ट्रुथ क्या है, मैंने Buddhism में पढ़ाया है आपको, ठीक है। तो इसमें इनके इन्होंने बात की है रिचुअल्स की, राइट्स एंड रिचुअल्स, फाइव जो the five relations, ratification and of names and reigns, इनके बारे में हम बात करेंगे आगे। तो ये पांच चार चीज़ें जो हैं इन टेनेंट्स बोला जाता है Confucianism में, का, काफ़ी इंपॉर्टेंट सिद्धांत हैं, इनको हमें समझना है। अब बात करते हैं कि Confucianism का जो हमें जानकारियाँ मिलती हैं वो कहाँ से मिलती हैं। हमने कहा कि इनका कोई सेक्रेड बुक तो है नहीं, गीता बाइबल की तरह, ऐसा तो है नहीं, लेकिन है क्या? देखो, ऐसा तो माना जाता है, कुछ लोग कहते हैं Confucianism लिखते ही नहीं थे ज़्यादा चीज़ें, क्योंकि वो एक ऐसा समय था, इतना पुराना समय था कि जो लिखने का जो तरीका है, जो लोग पढ़े लिखे इतने थे नहीं, तो अगर आपने बुक लिख ली तो वो ज़्यादा स्प्रेड नहीं होंगे, उससे ज़्यादा लोग इन्फ्लुएंस होंगे नहीं, तो वो इतना मेजर जरिया नहीं था लोगों को एक तरीके से इम्पैक्ट करने का, इन्फ्लुएंस करने का। तो अपने भाषणों के थ्रू, अपने प्रीचमेंट के थ्रू ही लोगों को ये एक तरीके से अपनी बातें पहुंचाते थे। लेकिन जैसा कि मैंने, अगर आपने वीडियो देखा हो, मैंने बताया था आपको जो एरिस्टोटल जो थे ग्रीक फिलोसोफर, वो ऐसे करते थे कि वो चलते जाते थे, अपनी बातें बोलते जाते थे, जो उनके जो शिष्य हुआ करते थे, जो उनके डिसिप्लिन डिसिपल्स होते थे, वो लिखते जाते थे उनके बारे में, ये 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 बोल रहे हैं सर, ये बोल रहे हैं। उसी तरीके से कन्फ्यूशियस के भी काफ़ी सारे डिसिपल्स थे, वो भी ऐसा करते थे, उनकी बातें लिखते थे। काफ़ी लोगों का मानना है कि उन्होंने दो किताबें लिखी, दो चाइनीज़ टेक्स्ट किताबें लिखी हैं। एक तो लिखी बुक ऑफ ओडिस, एक लिखी द स्प्रिंग, स्प्रिंग या ऑटम एनएल इसको बोला जाता है। ये दो किताबें इन्होंने लिखी जिसके बारे, जिनमें काफ़ी सारी चीज़ें इनकी टीचिंग्स मिल जाती हैं। लेकिन जो मेन किताब है, जो मेन बुक है जिससे हमें इन चीज़ों के बारे में पता चलता है, कन्फ्यूशियस की जो फिलोसॉफीज़ हैं उनकी टीचिंग्स के बारे में पता चलता है, वो है लून्यू। लून्यू एक चाइनीज़ किताब थी, इनके डिसिपल्स ने लिखी थी मिलके, बहुत सारे, किसी एक व्यक्ति ने नहीं, बहुत सारे डिसिपल्स ने मिलके कंपाइल करके उसको लिखा था। इसको बाद में बोला गया the Analects of Confucius. Confucius के जो सिद्धांत हैं, एनालेक्ट्स हैं, उनको बोला गया। ये इंग्लिश शब्द, इंग्लिश नाम हो गया, और वैसे चाइनीज़ नाम क्या था, लुन्यू। ठीक है, अब बात करते हैं क्या फिलोसॉफीज थी और क्या टीचिंग थी। Confucius teaching revolve the large a large degree around the some concept of golden rule. एक गोल्डन रूल था, और एक ये कोट आपने सब जगह बहुत बार पढ़ा होगा, बहुत बार सुना होगा कि लोगों के साथ वैसा व्यवहार मत करो जैसा आप खुद के साथ नहीं सहन कर सकते। You what you don't, what you don't wish to for yourself don't do to others. वो काम दूसरों के साथ भी मत करो जो कि आप खुद के साथ करवाना नहीं चाहते हैं। तो वेल ट्रीटमेंट करो, आप अपने साथ अगर बुरा व्यवहार सहन नहीं कर सकते तो दूसरों के साथ भी मत कीजिए। ये बात किसने कही थी? ये कही थी कन्फ्यूशियस ने। काफ़ी अच्छा कोट है। He was the strong believer in the value of self discipline, humanity, benevolence, prosperity, compassion and morality. इन चीज़ों में बिलीव करते थे। और जो भी एक बेनवेलेंट फिलोसोफर है जो कि सोसाइटी का भला चाहते हैं, वो इन सब चीज़ों में बिलीव करते ही थे। चाइनीज़ और जापानीज सिविलाइजेशंस में आपको ये जो सेल्फ डिसिप्लिन वाली चीज़ है ना, ये काफ़ी दिखेगी। आपने काफ़ी सारी मूवीज़ भी देखी होंगी चाइनीज़ कल्चर और जापानीज़ कल्चर पे, वो सेल्फ डिसिप्लिन जो है ना उनका, वो काफ़ी बड़ी चीज़ रहती है, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग पिलर रहता है इनके लिए। ठीक है, दूसरों का अच्छा करो, बेनवेलेंस रहो, कंपेशन दया रखो, मॉरलिटी में रहो, उसमें कभी आप एक तरह कॉम्प्रोमाइज़ मत करो। उसने किसी रिलीजन के बारे में नहीं लिखा, उसने लीडरशिप, डेली लाइफ, एजुकेशन, समाज और सोसाइटी में किस तरीके से हारमोनी रखनी है, इनके बारे में बताया।
He believe that children should be taught to life with integrity. बच्चों को इंटीग्रिटी के साथ जीना रहना सिखाना चाहिए और ईश्वर की पूजा पाठ इन सब चीज़ों से उन्होंने कुछ नहीं बताया, किस ना कभी इसके खिलाफ बोले ना कभी इसके पक्ष में बोले। ये बात आपको ध्यान रखनी है। एजुकेशन के बारे में जो बातें बोली वो काफ़ी अच्छी हैं और आप समझिए, education is a life long process, ये कहा उन्होंने, सही बात है, आप अभी भी जानते हैं, आप भी मानते ही होंगे। Learning is a way to acquire virtues in life and education is the part to moral excellence. जो लर्निंग है वो वर्च्यूज, गुणों को एक्वायर करने का तरीका है, मॉरल एक्सीलेंस प्राप्त करने का तरीका है, सोसाइटी को किस तरीके से हारमोनियस किया जाए उसका एक सेंट्रल आइडिया है। उन्होंने कहा एजुकेशन का पर्पज़ कभी ये नहीं होता कि आप अपने लाइवलीहुड को सिक्योर कर लो, अपनी जीविका चलाने का जरिया उसको मत बनाओ कि हमने देखो पढ़ लिए लिख लिए अच्छी जॉब लग गए और वो कर लिया, अपना घर बार चल रहा है, बस इतना ही नहीं होता एजुकेशन का गोल, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो ठीक है, वो एक उसका बनता ही है, फ़ायदा है ही, लेकिन वो एक्चुअल में ये नहीं है कि आप मटेरियलिस्टिक गेन प्राप्त कर रहे हैं और वही एजुकेशन का गोल है, नहीं। एक्चुअल में कन्फ्यूशियस ने कहा कि एजुकेशन जो है ना वो पब्लिक गुड्स के लिए, सोशल हार्मोनी के लिए, लोगों के वेलफेयर के लिए, लोगों के काम आनी चाहिए। जो आपने सीखा है वो दूसरों को सिखाइए। और उन्होंने ये भी कहा कि एजुकेशन का एक तरीका ये होता है कि आप इनर सेल्फ को समझाइए, समझ, इनर सेल्फ को समझिए और ख़ुद को मोटिवेटेड कीजिए और चीज़ों को खुद समझिए, अपने एक्सपीरियंस से समझिए। आपको हमेशा एक टीचर की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए कि आप हमेशा किसी से समझें ही, सीखें ही, ट्यूटरिंग एक तरीके से ट्यूशन ही लें, ट्यूटर ही चाहिए आपको, आप खुद भी सीखिए। ये इन्होंने कही बात। अब उन फोर टेनेट्स की बात करते हैं जो कन्फ्यूशियस ने बताए, चार जो रास्ते हैं जो सोशल हार्मनी को अचीव करने के चार रास्ते हैं उनकी बात करते हैं। पहली, रिट्स एंड रिचुअल्स के थ्रू किस तरीके के रिचुअल्स होने चाहिए। तो आप वैसे मत सोचिए कि वो रिचुअल्स की बात होगी कि किसी तरीके से सेक्रीफाइस किए जाएंगे, एनिमल्स को कट किया जाएगा, रिचुअल्स होंगे, काफ़ी कॉम्प्लेक्स रिलीजन्स की में होते हैं वैसे होंगे, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। इनका ये था कि रिचुअल्स ऐसे होने चाहिए जो लोगों को यूनाइट करें, लोगों को की जो बॉडी है और माइंड है उसको क्या करें, एक तरीके से रिवर्ट करें, उनको ज्वाइन करें, उनके बीच में एक तरीके से समन्वय बना के रखें, आपका एक तरीके से मन और चित्त शांत रहे, ठीक है। और उन्होंने कहा कि अथॉरिटी विदाउट जनरसिटी, यानी कि एक राजा, एक अथॉरिटी, एक जो पावरफुल जिसके पास अथॉरिटी है कुछ, उस वो बिना अगर जनरसिटी के है, सेरेमनी है, कोई आप सेरेमनी कर रहे हैं जिसमें श्रद्धा नहीं है, रेवरेंस नहीं है, मॉर्निंग विदाउट ग्रीफ, दुख दिखा रहे हैं बिना, शोक मना रहे हैं बिना किसी दुख के, तो ये सिर्फ बकवास चीज़ें हैं, इनका कोई सेंस नहीं है कि कोई अथॉरिटी है बिना जनरसिटी के, उसमें कोई दया भावना ही नहीं है, लोगों के प्रति बेनेवोलेंट ही नहीं है, तो वो अथॉरिटी कोई काम की नहीं है, उसका कोई सेंस नहीं है। कोई सेरेमनी कर रहे हैं लेकिन उसमें श्रद्धा नहीं है, आप बस जैसे पूजा पाठ कर लिया और दिखा दिया, दिया बाती लगा दिया, लेकिन उसमें श्रद्धा नहीं है, तो उसका कोई सेंस नहीं है।
सभी जो सेरेमनीज हैं उनका मकसद क्या होना चाहिए? सोशल यूनिफिकेशन, सोशली सोसाइटी में हार्मनी इस्टेब्लिश करना होना चाहिए। आपको किसी को ऐसा नहीं है कि ईश्वर को खुश करने वाली वो बातें इन्होंने कहीं नहीं कही। इनका मकसद क्या है? समाज का भला करना, समाज को यूनाइट करना, उसमें हार्मनी पैदा करना लोगों के बीच में। They should be practice with others. जो, जो भी आप रिचुअल्स कर रहे हैं वो सबके साथ कीजिए। ऐसा नहीं है कि आप अपने अपने घर में कर रहे हैं, करें वो मेरे घर में तो शांति आ जाएगी, सुकून आ जाएगा और बाकी जाएं हमें क्या मतलब, ठीक है, ऐसा नहीं। उन्होंने कहा कि ये जो श्रद्धा के साथ जो भी चीज़ें आप कर रहे हैं उसमें सबको साथ लेके आइए, समाज को साथ लेके आइए, अपने लोगों के साथ मिल बांट के चीज़ों को कीजिए। और ये जो चीज़ें हैं ये करते हैं तो उसका मकसद क्या होना चाहिए? समाज का भला करना। साथ ही साथ उन्होंने कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस भी बताई कि अगर जैसे कोई दुख में है व्यक्ति, कोई किसी की डेथ हो गई मान लीजिए, कोई फ्यूनरल है, तो वहाँ पे आप सफ़ेद कपड़े पहनना चाहिए, वो चीज़ें हैं। चलो ये कुछ ऐसे अलग चीज़ें आ गई हैं जिसमें लग रहा है कि अरे कुछ स्टैटिक चीज़ें भी हैं, ऐसी कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल भी बनाए थे कन्फ्यूशियस ने, तो कुछ कुछ हैं, बहुत कम हैं। और दुख मनाना चाहिए किसी के मरने की मौत का लगभग तीन साल तक। वेडिंग की भी उन्होंने कुछ अप्रोप्रिएट मैच मार्किंग कर दी कि इस तरीके के कपल्स को इस तरह से शादी करनी चाहिए, एक ये एज का दायरा होना चाहिए, इस तरीके से कुछ रूल्स उसके लिए भी बनाए। कुछ एंसेस्टर्स के लिए जो ऑफरिंग्स करी, जो हमारे पूर्वज हैं उनको श्रद्धा कैसे देनी है, उनकी रेस्पेक्ट के लिए, उनको याद करने के लिए कुछ एक तरीके से रीजनल प्रैक्टिसेस भी हुआ करती थी, जो कन्फ्यूशियस की जो फिलोसॉफीज़ हैं उनके जो डिसिपल्स हैं उन्होंने ही उनको सिखाई थी, और इस तरीके से Confucianism में ही ये चीज़ें फॉलो की जाती हैं। ये रिचुअल्स की बात आ गई। अब बात करते हैं फाइव रिलेशंस। देखिए कन्फ्यूशियस ने कहा कि समाज में अगर पीस अचीव करनी है, हार्मनी रखनी है, तो ये पांच रिलेशन जो है ना, इनमें आपको बहुत बैलेंस बना के रखना पड़ेगा। और बैलेंस बनाने से पहले कहा कि एक चीज़ है, और वो आप मानिए खुद भी देखिए कि समाज में कभी भी आप दो वर्गों को देखेंगे ना, दो चीज़ों को देखेंगे, किसी का भी, आप फॉर एग्जांपल रूलर और सब्जेक्ट को देख रहे हैं, तो उसमें एक ग्रुप होता है जो डोमिनेंट होता है और दूसरा होता है सबमिशन, सबमिशन मतलब एक की चलती है ज़्यादा और एक याचक होता है उसके सामने, वो उसके सामने हमेशा थोड़ा झुकाव में होता है, वो कम पावरफुल होता है। एक पावरफुल होता है, एक थोड़ा वीक होता है। इन कंपेयर कंपैरिजन अगर दो अलग-अलग रिलेशंस को आप कंपेयर कर रहे हैं तो उसमें एक पावरफुल होता है, एक अथॉरिटी एक के पास ज़्यादा होती है, एक के पास कम होती है, ठीक है। ऐसा कन्फ्यूशियस ने भी माना और उन्होंने कहा कि पांच रिलेशन हैं और उनके बीच में आपको रिलेशन सही से बना के रखने हैं। एक है रूलर का अपने सब्जेक्ट्स के प्रति जो साथ रिलेशन, यानी कि राजा जो है उसके अपनी प्रजा के साथ, पेरेंट्स जो है उनका अपने बच्चे के साथ, हस्बैंड जो है उसकी अपनी वाइफ के साथ, जो बड़ा भाई या छोट बड़ी बहन है उसका छोटा भाई या छोटी बहन के साथ, और एक फ्रेंड का अपने दूसरे फ्रेंड के साथ। ये पांच रिलेशन उन्होंने बताए और उन्होंने कहा कि दो पार्टी हैं, उसमें एक डोमिनेटेड पार्टी है, जैसे कि रूलर और सब्जेक्ट में रूलर तो हमेशा डोमिनेटेड रहेगा सब्जेक्ट्स के सामने, पेरेंट्स और चाइल्ड में पेरेंट की अथॉरिटी ज़्यादा रहेगी हमेशा, यंगर ब्रदर और ओल्डर ब्रदर में ओल्डर ब्रदर की अथॉरिटी ज़्यादा रहेगी, फ्रेंड में भी एक पावरफुल हो, हो सकता है, एक वीक हो सकता है, कहीं ना कहीं अथॉरिटी उसके पास ज़्यादा हो सकती है, हो सकता है इक्वल भी हो। लेकिन बात क्या है, मेन मुद्दा क्या है, मुद्दा ये है कि जो डोमिनेटेड पार्टी है ना, जिसके पास अथॉरिटी ज़्यादा है, पावर ज़्यादा है, उसको अपनी सबमिसिव पार्टी के प्रति काइंड होना पड़ेगा, उसको उसके प्रति जेंटल होना पड़ेगा, उसके प्रति कंपनसेट होना, एक तरीके से कंपैशन दिखाना पड़ेगा। और जो सबमिसिव पार्टी है उसका भी कुछ दायित्व है, वो भी अपना जो डोमिनेटेड पार्टी है उसके प्रति रेस्पेक्ट शो करे, उसके प्रति आदर दिखाए, उसके प्रति एक तरह से श्रद्धा दिखाए। देखिए ये चीज़ है, ठीक है, रूलर और इसके बीच में आप कहेंगे कि इक्वालिटी की बात नहीं हो रही है, हाँ ठीक है, लेकिन वो समय भी तो ऐसा था ना, उस समय राजा महाराजाओं का समय था। आप अगर इक्वालिटी की बात करेंगे तो वो चीज़ एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। तो समय के हिसाब से देखा जाए तो बहुत उनकी सोच बहुत अच्छी थी। अगर आज की मॉडर्न सोसाइटी से कंपेयर करेंगे तो आपको सबको इक्वालिटी वाली बात आ जाएगी, लेकिन उस समय के हिसाब से उन्होंने ये Philosophy दी थी। ये आप देख सकते हैं कि रूलर जो है सबसे पावरफुल जो अथॉरिटी है, जो सबसे डोमिनेटेड है, उसके बाद इसमें दिखाया गया है पेरेंट चाइल्ड है, उनके बीच में हस्बैंड वाइफ के बीच में रिलेशन, सिबलिंग्स के बीच में रिलेशन, फ्रेंड्स के बीच में रिलेशंस, इसको फाइव कांस्टेंट रिलेशनशिप बताया गया। और इसमें उन्होंने कहा कि ये पांच रिलेशन जो है ना, ये समाज में हार्मनी इस्टेब्लिश करने में इनके बीच में एक तरीके से वो ज़रूरी, इनके बीच में हार्मनी होना ज़रूरी है, फिर अपने आप ही समाज में हार्मनी आ जाएगी। फिर है रेक्टिफिकेशन या रिडेम्पशन ऑफ नेम्स। ये क्या चीज़ है? ये इस चीज़ के लिए कहा कि भाई देखो ये फाइव रिलेशन जो है ना सोसाइटी में, इसमें लोग आपस के जो मतलब एक तरीके से कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है कई बार रिस्पॉन्सिबिलिटी और रोल्स को लेके कि भाई मेरा क्या रोल है, एक छोटा भाई है, बड़ा भाई है, उनके जो रिलेशंस हैं उनमें किस तरीके से बड़े भाई का क्या रोल है, छोटे भाई का क्या रोल है। ये ठीक है बता दिया, इतनी सी बात से समझ में नहीं आएगा ना कि कितनी काइंडनेस और कैसे दिखाना चाहिए, किस तरीके से व्यवहार करना चाहिए। तो उन रेस्पॉन्सिबिलिटी को समझाने के लिए ये रेटिफिकेशन और रिडेम्पशन ऑफ नेम्स की Philosophy इन्होंने दी। ठीक है, इन्होंने कहा कि जो सोसाइटी में जो लोग हैं, जो भी सोसाइटी का जो भी मेंबर है, चाहे वो इन फाइव रिलेशन में से कोई भी हो, रूलर हो या सब्जेक्ट्स हो, भाई हो, छोटा भाई हो या बड़ा भाई हो, वो अगर अपनी पोजीशन को समझेंगे नहीं और अपनी, अपने रोल को लेके, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेके अगर एक तरीके से कंफ्यूज होंगे तो उससे केओस होगा, उससे एक अफरा तफरी मचेगी और उससे समाज में पीस नहीं हो सकती। उससे क्या होगा कि माहौल ख़राब ही होगा। उसको समझना बड़ा ज़रूरी है। और इन रिलेशनशिप्स में एक अलग-अलग चीज़ों पे, अलग-अलग दायरों पे उन्होंने लोगों को समझाने की कोशिश की कि एक बड़े भाई का क्या रोल है, रूलर का क्या है, रूलर को किस तरीके से बेनेवोलेंट होना चाहिए, लोगों की बात को सुनना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें उनको करनी चाहिए, ये सब बातें बताई। फिर है फाइनल है रेन।
रेन क्या है? देखिए, रेन के काफ़ी सारे मतलब हैं और रेन को इतना आसानी से नहीं समझा जा सकता, लेकिन मेन जो चीज़ है, इनके एक बार शिष्य ने पूछा किसी ने कन्फ्यूशियस से कि भाई रेन क्या है सर? तो उन्होंने कहा लव ऑल द मेन, सभी लोगों से प्रेम करो, यही रेन है। लेकिन जो लोगों को एकदम अच्छे से समझ में आया कि रेन का एक्चुअल मतलब क्या है, वो ये है कि कॉमनली एक्सेप्टेड डेफिनेशन क्या है इसकी, वर्च्यू और काइंडनेस, मतलब दया रखो, एक तरीके से गुणवान बनो। <clears throat> तो अल्टीमेट गोल जो है कन्फ्यूशियस का वो क्या था कि समाज में हार्मनी स्टेब्लिश करना। तो हार्मनी कैसे स्टेब्लिश होगा? हर आदमी जब जेंटलमैन होगा, अपने रूल को, अपने अपने रोल को, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझेगा, जो भी उसका रोल है समाज में, अगर वो डोमिनेंट है, अगर उसके पास अथॉरिटी है तो उस अथॉरिटी का मिसयूज ना करे, उसको समझे, बेनवोलेंट रहे, काइंड रहे। अगर कोई डाउन थ्रोडन है, कोई लोअर स्टेटा का व्यक्ति है, तो वो भी ऐसा ना हो कि वो अपने जो एल्डर्स हैं उनकी डिसरिस्पेक्ट करे, अपनी जो अथॉरिटी है उसके साथ मिसबिहेव करे, उसको भी अपने लोगों के प्रति श्रद्धा दिखानी पड़ेगी, उसको भी अपने एक तरीके से बिहेव को ठीक करना पड़ेगा। और एक क्या बात कही इन्होंने रेन के प्रति के लिए कि रेन कोई हेवन या कोई गोल नहीं है कि ऐसे जैसे कि कर्म करो और अच्छे कर्म करो एक दिन हेवन में पहुंच जाओगे, रेन की प्राप्ति हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। रेन कोई अचीवेबल स्टेट नहीं है जिसको आप अचीव कर सको। रेन एक्चुअल में हर व्यक्ति के अंदर होता ही है। एक गुडनेस, इंटरनल गुडनेस जो होती है वो होती ही है, बस आपको उसको सामने लाना है और आपको एक तरीके से जो अंदर का जो अच्छाई है उसको समझ के उस तरीके से एक्ट करना है, अपने रोल को समझना है और उस तरीके से लोगों के साथ व्यवहार करना है ताकि समाज में हारमोनी बनी रहे। उसके बाद समाज को लास्ट पॉइंट है अपना कि इन्होंने दो भागों में लोगों को समझाया कि देखो समाज में कितना भी किसी भी तरीके से आप हारमोनी लाओ, लेकिन दो तरह के लोग तो होते ही हैं, एक अच्छे लोग, एक बुरे लोग, good people and bad, good versus bad की इन्होंने बात कही। एक व्यक्ति होता है, इसका देखो प्रोनाउंसिएशन क्या है, जायरन, मैं जायरन बोलता हूँ, ये उंजी, ठीक है, ये शब्द हैं, इनका मतलब ये गुड, ये है बैड, बैड मानो ये है गुड। एक व्यक्ति मतलब जो फंसा हुआ है वो मान के चलिए, ये जो है जो उभर गया है, जो समझ गया है एक्चुअल जीवन को, फिलोसॉफीज को, Confucianism को, वो है ये व्यक्ति। तो ये कौन है, जायरॉन क्या है, ये पैटी है माइंड से, ये दिल और दिमाग से ये उभरा नहीं है, ये समाज का भला नहीं करना चाहता, ये सेल्फ के अंदर ही फंसा हुआ है, सेल्फ ईगोस्टिक है, इंटरनल सेंस गुडनेस को नहीं समझ पा रहा है, दूसरों को भले के बारे में बेनवेलेंट नहीं है ये व्यक्ति, ग्रीडी है, मेटलिस्टिक है, अपनी जो चीज़ों को सीखा है उससे ये अपना फ़ायदा चाहता है बस, और इसको हमेशा इंटर एक्सटर्नल गाइडेंस चाहिए, ये अपने अंदर के इनर सेंस को कभी समझ ही नहीं पाता, ऐसा व्यक्ति है। दूसरी तरफ उंजी है, ये हायरल हाईली मॉरल है, इसके, इसने सारी चीज़ों को समझ लिया है, लोगों की मदद करता है, बेनवलेंट है, और जो एजुकेशन है उसको समझ के इसने वर्च्यू, वर्च्यूज़ को, वर्चुअस है, ये डिसिप्लिन्ड है, चीज़ों को इसने समझा है, कंपनसेट है, लोगों कंपनसेशन है इसके अंदर, इसके मूल भावना में, और ये अपने अंदर देखता है गाइडेंस के लिए। इसको किसी एक्सटर्नल गाइडेंस की इतनी ज़रूरत नहीं है जब तक ये फंस ना जाए बहुत ज़्यादा। तो ये खुद में इम्प्रूवमेंट के बारे में रोज़ सोचता है, रोज़ करता है। तो इस तरीके से इन्होंने बताया कि लोग भी इस तरीके के होते हैं, आपको किस में जाना है वो आप समझ लीजिए। तो इस तरीके की फ़िलोसॉफीज़ दी Confucianism में। मैंने काफ़ी सारे रिलीजन, काफ़ी सारी Philosophy पढ़ी, मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी Confucianism की जो फ़िलोसॉफीज़ हैं। इसमें जो तरीका है जीवन जीने का काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी अच्छा लगा। और चाइना में लोग अलग-अलग धर्मों को फॉलो करते हैं, लेकिन Confucianism जो है वो इनकी एक तरह से मॉरलिटी, कोड ऑफ एथिक्स आप बोल लीजिए या Philosophy मान लीजिए, ये आज भी इसको फॉलो करते हैं, इन डिसिप्लिन्स को फॉलो करते हैं और अपना जीवन जीने का जो चाइनीज़ तरीका है, पुराना एंशिएंट तरीका, उसको आज भी फॉलो करते हैं। होपफुली आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। किसी तरीके का कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन खुला है ऑब्वियसली, और आप पूछ सकते हैं। So thank you so much for watching this video. See you in next video.